प्रेंस लव लाइक गार्डन में आपका स्वागत है आज मेरा टॉपिक है कि गुल्दावदी पर हम दुबारा कैसे फ्लाविंग ले जैसे कि अब फ्लावर जाने का टाइम हो रहा है इनका एक बार फ्लावर आने के बाद ये रेक्ष्प्रिंट हो गया है और इनको अगर हम नहीं हटाएंगे तो हमारा प्लांट मनने लगता है लेकिंग गुल्दावदी उन में से होता है वह प्लांट है जो हमारे पास अगर हम एक बार विंटर सीजन में इसको ले आते हैं तो ये पूरे साल हमारे पास बना रहता है अगर अगर आम इसकी ठीक से देख़ाल तो फिर यह हमारे पास पर्मानेंट रह जाता है और नेक्स्ट ये फिर से यह फ्लावरिंग करता है तो इसके लिए क्या करना है फ्रेंज सबसे पहले रेखे यह जो फ्लावर्स हो रहे हैं सूक रहे हैं अब यह मैंने आपको वीडियो में भी दिखाया है इनको खिले हुए लगभग 2 महीना हो गया है तो इनको आप कट कर देंगे इस तरह से ये पूरे सूके फ्लावर हम हटा देंगे देखकर अगर आपको बड़ी कैची से दिकत है तो हमेशा अच्छा रहता है वैसे कि हम छोटी वाली सीजर यूज करें कटिंग के लिए इससे प्रॉपर उसी कर देंगे जिस से कि हम इसकी करेंगे चाहिर दैने हम लगे और प्लावरों से क cach종 आपकें कर देंगे जुसरा हो में चाहिए। bancoceproid हो थे,, नीशने के लोगे सब्सक्राइबु रिंगी डेंगे कि साहिए। अब हमें देखे ये मेरा cuttings लगाएवा plant है और इसमें अभी अच्छे से flowering हो रही है तो process सब पे सेम ही रहेगा और इस पे भी मैंने अभी flower हटा दिये हैं वो मैंने आपको नहीं दिखाया है इसी तरह मैंने इस पे भी सारे सुखे flower हटा दिये हैं इसमें yellow color के flowers थे तो इन सा प्लावर्स को हटाने के बाद हम क्या करेंगे बहुत हलके हाथ से गुडाई कर लेंगे पूरे पूट की आप अच्छे से गुडाई करिए और गुडाई करने के बाद इसको फर्टिलाइस करना है तो आप देखोगे कि इसमें दुबारा फिर से flowering होगी और फिर से बट ब आते हैं बस उसी पर लेंगे